हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको हाइट इंक्रीज़ कैसे करना और कब करना इसकी पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगी। कई लोग अपनी हाइट या लंबाई के बारे में बहुत चिंतित रहते हैं क्योंकि हाइट अच्छी रहे तो पर्सनैलिटी अच्छी दिखती है। हमारी हाइट कितनी होगी ये 60 से 80% हमारी जीन्स डिसाइड करती हैं। यानी आपके मम्मी डैडी की हाइट कम है तो मोस्ट प्रॉब्ली आपकी हाइट भी उनके बराबर या उनसे कुछ ही ज़्यादा बड़ी होगी। लेकिन 20 से 40% लोग अच्छी डाइट और विटामिन सप्लीमेंट्स लेने से, डेली एक्सरसाइज करने से और कुछ दवाइयाँ लेने से अपनी हाइट बढ़ा सकते हैं। जो लोग हाइट गेन करना चाहते हैं उन्हें एक ज़रूरी बात जानना चाहिए। एज अ रूल लड़कियों की हाइट 18 साल के बाद और लड़कों की हाइट 21 साल के बाद नेचुरली नहीं बढ़ाई जा सकती है। ये इसलिए क्योंकि हमारी हाइट हमारी बोन्स या हड्डियों के लंबे होने से बनती है। 18 से 20 साल की उम्र तक हमारी हड्डियों और जोड़ों के बीच में एक कार्टिलेज या नरम हड्डी रहती है जो हमारी हड्डियों को बढ़ने देती है और लंबा होने देती है। लेकिन 18 से 20 साल की उम्र में ये नरम हड्डी या कार्टिलेज ख़त्म हो जाता है और हमारी हड्डियां हमारे जोड़ों के साथ जुड़ जाती हैं। जब हड्डियां और जोड़ एक दूसरे से जुड़ जाते हैं तब हमारी हाइट बढ़नी बंद हो जाती है। ये लड़कियों के लिए अक्सर 18 साल की उम्र में और लड़कों के लिए 20 से 21 साल की उम्र तक हो जाता है। कई लोग वीडियो बनाते हैं कि कुछ दवाइयाँ या नुस्खा खा लेने से या कोई इंजेक्शन लगा लेने से रातों रात आपकी हाइट किसी भी उम्र में बढ़ जाएगी, तो ये सिर्फ झूठ और लोगों को गुमराह करने वाली बात है। अब यदि किसी को अपनी हाइट बढ़ानी हो तो ये कैसे किया जाए? जो लोग अपनी हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो उन्हें हाइट बढ़ाने का निर्णय 12 से 14 साल की उम्र तक ले लेना चाहिए। हमारी हाइट हड्डियों के लंबे होने से बढ़ती है और हमारी हड्डियां प्रोटीन्स और मिनरल्स यानी खनिज पदार्थ जैसे calcium, magnesium, zinc, selenium, manganese, copper आदि से बनती हैं। इसलिए हाइट बढ़ाने में गुड डाइट या पौष्टिक आहार का महत्व सबसे ज़्यादा है। हाइट बढ़ाने के लिए सबसे ज़रूरी है प्रोटीन्स। प्रोटीन्स ना सिर्फ हमारी ओवरऑल ग्रोथ के लिए ज़रूरी हैं, वे हमारी बॉडी की मरम्मत या रिपेयर भी करते हैं और हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। वेस्ट और मिडिल ईस्टर्न देशों में लोगों की डाइट ज़्यादा करके नॉन वेजिटेरियन फूड यानी meat, fish, chicken, eggs, milk आदि होती है।
जिसमें पूरा प्रोटीन होता है, इसलिए इन देशों के लोगों की हाइट ज़्यादा होती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वेजिटेरियन डाइट में अच्छे प्रोटीन्स नहीं हैं और वेजिटेरियन फूड खाने से हमारी हाइट नहीं बढ़ सकती है। उदाहरण के लिए हरियाणा के ज़्यादा लोग वेजिटेरियन हैं, लेकिन वे लोग खूब घी, दूध, दही, मक्खन, पनीर, गेहूं का दलिया, दाल, राजमा, चने, मूंगफली और हरा साग खाते हैं। इन सब चीज़ों में अच्छा और आसानी से पचने वाला प्रोटीन होता है। यही कारण है कि वहाँ के लोग खूब लंबे चौड़े और तंदुरुस्त रहते हैं। रेसलिंग, बॉक्सिंग जैसे स्पोर्ट्स में भी आगे रहते हैं। यदि आप वेजिटेरियन हैं तो ऊपर बताए प्रोटीन रिच फूड खाकर अपनी हाइट बढ़ा सकते हैं। जिन लोगों को दूध नहीं पचता वे लोग दही और छाछ ले सकते हैं। प्रोटीन के अलावा हमें जो मिनरल्स हड्डियां बनाने और उनकी लंबाई बढ़ाने के लिए चाहिए, जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक, कॉपर आदि, वो भी ऊपर बताई हुई खाने की चीज़ों में खूब अच्छी मात्रा में होता है। हड्डियों के लिए एक और ज़रूरी विटामिन है विटामिन सी और विटामिन डी। विटामिन सी हमारी हड्डियों, दांतों, नाखूनों और स्किन को हेल्दी और मजबूत रखने के लिए ज़रूरी है। विटामिन डी कैल्शियम को हड्डियों, दांत, नाखून आदि के अंदर पहुंचाने में मदद करता है और हार्ट को भी हेल्दी रखता है। विटामिन सी का सबसे आसान सोर्स है नींबू और आंवला। आंवले में विटामिन सी के साथ कैल्शियम भी अच्छी मात्रा में होता है। विटामिन डी का सबसे अच्छा सोर्स है सनलाइट, यानी सूरज की रोशनी। जब धूप हमारी स्किन पर लगती है तो हमारी स्किन के अंदर ही विटामिन डी बनता है। जब लोग थोड़े बुढ़े होने लगते हैं तो वो घर में ज़्यादा रहने लगते हैं, धूप में निकलना पसंद नहीं करते हैं। इस कारण उनके शरीर में विटामिन डी की कमी हो जाती है और उनकी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। थोड़ी सी चोट लगने से हड्डियां टूटने लगती हैं। इसलिए बच्चों से बुढ़े तक यदि डेली आधा घंटा धूप में रहें तो उनकी हड्डियां मजबूत रहेंगी। इसके अलावा फैटी फिश, एग योक या अंडे की जर्दी, सोया मिल्क, सोया बीन्स और चीज़, इनमें भी विटामिन डी बहुत अच्छी मात्रा में होता है। ड्राई फ्रूट्स जैसे बादाम, अखरोट, काजू, अंजीर आदि में भी protein, vitamin A, E, D और कैल्शियम, मैग्नीशियम अच्छी मात्रा में होते हैं। मेरे चैनल पर घर के खाने से वेट गेन का वीडियो है, वहाँ मैंने संतुलित और पौष्टिक आहार की पूरी जानकारी दी है। अब आप जो खा रहे हो इन चीज़ों को हड्डियों तक पहुँचाने के लिए आपके शरीर में खून का अच्छा चाप या ब्लड सर्कुलेशन होना चाहिए। ये एक्सरसाइज के द्वारा होगा।
एक्सरसाइज करने से खून के द्वारा सारे पौष्टिक आहार हड्डी ही नहीं शरीर के हर अंश में पहुंचते हैं और वहां से वेस्ट प्रोडक्ट या जिन्हें हम फ्री रेडिकल्स कहते हैं उनकी सफाई होती है। अपनी डाइट को सप्लीमेंट करने के लिए आप कुछ अच्छी आयरन, मल्टीविटामिन्स, कैल्शियम और विटामिन सी की गोलियां भी ले सकते हैं। जैसे आयरन के लिए डेक्स ऑरेंज एक capsule daily after dinner for two months, Becosules Z एक कैप्सूल डेली नाश्ते के बाद। कैल्शियम और विटामिन डी के सप्लीमेंट के लिए ऑस्टो कैल्शियम की एक गोली सुबह और शाम खाली पेट में लें। विटामिन सी की 500 मिलीग्राम की एक गोली भी डेली खा सकते हैं। कई लोग हाइट बढ़ाने के लिए एक आयुर्वेदिक बूटी जिसका नाम अश्वगंधा है उसे रेकमेंड करते हैं। अश्वगंधा में नेचुरल स्टीरॉइड्स, मैग्नीशियम और विटामिन बी सिक्स होता है। ये आयुर्वेद में वेलनेस मेडिसिन की तरह भी दी जाती है। आजकल सोशल मीडिया पे लोगों को हाइट बढ़ाने के लिए growth hormones, steroids, health food आदि रेकमेंड किए जाते हैं। हाइट बढ़ाने के लिए ग्रोथ हार्मोन का ट्रीटमेंट उन बच्चों को दिया जाता है जिनमें ग्रोथ हार्मोन की पैदाइशी कमी होती है, या फिर नॉर्मल चिल्ड्रन में हाइट बढ़ाने के लिए ग्रोथ हार्मोन से ट्रीटमेंट 10 से 12 साल की उम्र में शुरू किया जाता है और इससे 1 से 3 इंच तक हाइट बढ़ने में मदद होती है। लेकिन ऐसा ट्रीटमेंट सिर्फ क्वालिफाइड हार्मोन स्पेशलिस्ट डॉक्टर, जिन्हें हम एंडोक्राइनोलॉजिस्ट कहते हैं, उनसे ही करवाना चाहिए। कभी भी किसी सोशल मीडिया पर वीडियो देखकर या ट्रेनर के एडवाइस पर कोई भी हार्मोन ट्रीटमेंट नहीं लेना चाहिए। ये आपके लिए बहुत हानिकारक साबित हो सकता है। जो लोग 20-21 साल के होने के बाद अपनी हाइट बढ़ाने की कोशिश करते हैं, ये लोग इंटरनेट पर हाइट बढ़ाने के तरीके ढूंढते हैं और अनैतिक लोगों की बातों में आकर हार्मोन और नुस्खे खाकर हाइट बढ़ाने की कोशिश करते हैं। आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि 21 साल की उम्र के बाद ग्रोथ हार्मोन स्टीरॉयड के इंजेक्शन लगवाकर हाइट तो नहीं बढ़ेगी, लेकिन इन हार्मोन के लेने से जोड़ों से जुड़ी हुई हड्डियां लंबी ना होने के कारण चौड़ी होकर डिफॉर्म या विकृत हो सकती हैं। इससे लोगों का फेस बड़ा होने लगता है, पंजे और घुटने फैलने लगते हैं, जोड़ों में दर्द होने लगता है और ये हार्मोन लेने वाले लोग कई बार मानसिक बीमारी के शिकार भी हो जाते हैं। तो मेरी सलाह आपको यही है कि बिना सोचे समझे 20 साल की उम्र के बाद कोई हार्मोन ट्रीटमेंट ना लें। हाँ, यदि आपको कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज और योग करोगे तो हड्डियों के सीधे होने से आपकी हाइट आधा से एक इंच तक बढ़ सकती है। इसलिए आप 25-30 साल की उम्र में हाइट बढ़ाने के लिए हज़ारों रुपए ना खर्च करें, अच्छा खाना खाएं, एक्सरसाइज करें और अपनी पर्सनैलिटी बनाएं। इससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों, आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है और हाइट बढ़ाने के लिए पूरी जानकारी आपको इधर मिली है। Thank you.